Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर भारत के प्रधानमंत्री से संबंधित संविधान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों इस वीडियो में पूरे 50 क्वेश्चन कवर किए गए। मैंने यहाँ पे वही क्वेश्चन लिए जो पिछली गवर्नमेंट एग्जाम जाके SSC हो, CGL, रेलवे ग्रुप डी हो, पिछली गवर्नमेंट एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए वही क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कवर किए गए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको आइडिया आएगा कि गवर्नमेंट एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या IAS हो, यूपीएससी हो, सब क्वेश्चन सभी पिछले एग्जाम में पूछे गए वही क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। क्वेश्चन नंबर 501, इस वीडियो का पहला क्वेश्चन, लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी, इनमें से सभी, ये सभी प्रधानमंत्री लगातार दो कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री चुने गए थे। जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर मनमोहन सिंह, इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी और अटल बिहारी वाजपेयी। अगला क्वेश्चन, यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हुए तो? यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाए कि वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री कौन बनता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन है लोकसभा में बहुमत दल का नेता प्रधानमंत्री बनता है। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री, तो इसका उत्तर ऑप्शन है लोकसभा में बहुमत दल के नेता होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी 25 वर्ष कम से कम उम्र होनी चाहिए भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम उम्र। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर ऑप्शन सी अनुच्छेद 75 में वर्णित है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अगला क्वेश्चन, मंत्रिमंडल संघीय की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी प्रधानमंत्री करता है, मंत्रिमंडल संघीय की बैठक की अध्यक्षता। अगला क्वेश्चन, संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी निम्न सदन में बहुमत दल, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं।
तो इसका उत्तर ऑप्शन बी लोकसभा का सदस्य होते हैं आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी प्रधानमंत्री होते हैं नीति आयोग के अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन, संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी प्रधानमंत्री होता है संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी प्रधानमंत्री करता है लोकसभा का नेतृत्व। अगला क्वेश्चन, भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र है। तो इसका उत्तर ऑप्शन है प्रधानमंत्री है भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र। अगला क्वेश्चन, भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन डी कितनी ही बार, उसका कोई लिमिट नहीं होता है। अगला क्वेश्चन, सामान्यतः प्रधानमंत्री। तो इसका उत्तर ऑप्शन है लोकसभा के बहुमत दल का नेता होता है सामान्यतः प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन है राष्ट्रपति दिलाता है प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका उत्तर ऑप्शन है राज्यसभा का सभापति करता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री का पद। तो इसका उत्तर ऑप्शन सी संविधान द्वारा गठित होता है भारत के प्रधानमंत्री का पद। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री का पद है। तो इसका उत्तर ऑप्शन ए संविधान द्वारा सर्जित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाले प्रथम व्यक्ति है तो कौन है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी मोरारजी देसाई है प्रधानमंत्री पद से पद त्याग करने वाले प्रथम प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति कौन है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी मोरारजी देसाई है सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति। अगला क्वेश्चन, सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति कौन है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी राजीव गांधी है सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति। अगला क्वेश्चन, प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बने थे। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी मोरारजी देसाई बने थे प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने दो बार कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया था? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी गुलजारी लाल नंदा ने दो बार कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद पर किसी एक कार्यकाल के लिए सबसे कम समय के लिए कौन आसीन रहा था?
तो इसका उत्तर ऑप्शन बी अटल बिहारी वाजपेयी रहा था। ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक कौन आसीन रहा था? तो इसका उत्तर ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू आसीन रहा था प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक। अगला क्वेश्चन, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्याग पत्र दे दिया था? तो इसका उत्तर option C Chaudhary Charan Singh. Option C सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, अविश्वास प्रस्ताव के कारण सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री को अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ा था? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी मोरारजी देसाई को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? तो इसका उत्तर ऑप्शन ए गुलजारी लाल नंदा ने जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात प्रधानमंत्री का पद ग्रहण किया था। अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी दूसरी अवधि के लिए प्रधानमंत्री बनी थी, तो कब बनी थी? तो इसका उत्तर ऑप्शन ए 1980 से उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर तक। अगला क्वेश्चन, कांग्रेस द्वारा समर्थन वापस लिए जाने के कारण ही त्याग पत्र देना पड़ा था, तो किसे देना पड़ा था? तो इसका ऑप्शन डी उपयुक्त सभी को, चौधरी चरण सिंह को, चंद्रशेखर को और एच डी देवगौड़ा को। अगला क्वेश्चन, लोकसभा का विश्वास मत प्राप्त किए बिना ही प्रधानमंत्री पद पर कार्य करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी चौधरी चरण सिंह है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय विधानसभा का सदस्य कौन था? तो इसका उत्तर option B H D Deve Gowda थे। प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय विधानसभा का सदस्य। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण करने के समय राज्यसभा का सदस्य था, तो कौन था? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी श्रीमती इंदिरा गांधी थे। प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण करने के समय राज्यसभा का सदस्य। अगला क्वेश्चन, नियुक्ति के समय निम्न में से कौन प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था? तो इसका उत्तर option B P V Narasimha Rao. नियुक्ति के समय संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था। अगला क्वेश्चन, किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था? तो इसका उत्तर ऑप्शन है इंदिरा गांधी ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है?
भारत का प्रधानमंत्री। तो इसका उत्तर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। संसद के दोनों सदनों के सदस्यों में से अपने मंत्रियों का चयन करने के लिए स्वतंत्र है भारत का प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक कौन आसीन रहा था? तो इसका उत्तर ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्याग पत्र दे दिया था? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी चौधरी चरण सिंह सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अविश्वास प्रस्ताव के कारण सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री को अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ा था? तो इसका उत्तर option C Morarji Desai, option C सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी गुलजार गुलजारी लाल नंदा सही हो जाएगा पे, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, यदि भारत का प्रधानमंत्री राज्यसभा का सदस्य है तो? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में वह अपने पक्ष में मत नहीं दे पाएगा। अगला क्वेश्चन, किस दल के दल ने दो बार वर्ष वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए थे? तो इसका उत्तर option B Janata party, option B सही हो जाएगा। दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए थे। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता निवास करती है। तो इसका उत्तर ऑप्शन सी प्रधानमंत्री में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई थी? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी ब्रिटेन में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालक शक्ति किसके पास होती है? तो इसका उत्तर ऑप्शन बी प्रधानमंत्री होती है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त करने के में असफल रहने के कारण त्याग पत्र देने वाले प्रधानमंत्री कौन है? तो इसका उत्तर ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, वीपी सिंह और H D Deve Gowda, option C सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, भारत का वह प्रधानमंत्री जिसने एक संसद की हैसियत से संसद के उन सभी संयुक्त अधिवेशनों में उपस्थिति दर्ज कराई जो स्वतंत्र भारत के इतिहास में अब तक संपन्न हुए हैं। तो इसका उत्तर option B Atal Bihari Vajpayee, option B सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं?
तो इसका उत्तर ऑप्शन सी इंदिरा गांधी। तो अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक इंदिरा गांधी की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं। अगला क्वेश्चन, किस प्रधानमंत्री द्वारा प्रस्तुत विश्वास प्रस्ताव पर अब तक की सबसे लंबी बहस लोकसभा में चली थी? तो इसका उत्तर option B Atal Bihari Vajpayee, option B सही हो जाएगा यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारी Dream KBC का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक लाइक कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट में भी हम हमारा नॉलेज शेयर करते हैं तो वहाँ पे भी हमें फॉलो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।